नमस्कार, फोर साइड्स टीवी में आपका स्वागत है। आज हम हैं हैदराबाद के नल्लागंडला में, जहां पर जहां की हवा जहरीली हो चुकी है। यहां के लोगों का कहना है कि यहां आसपास जो केमिकल फैक्ट्रियां हैं, औद्योगिक क्षेत्र है, वहां से हवा में जहरीली गैसें उनमें मिल रही हैं, जिनसे यहाँ लोगों को परेशानी हो रही है। हेडक और कई तरह की परेशानियाँ यहाँ लोगों के सामने आ रही हैं। हम यहाँ के लोगों से बातचीत करेंगे और जानेंगे कि उनकी क्या परेशानी है, मेन वजह क्या है। मैडम बताइए।
हेलो, um, मैं पंद्रह साल से यहाँ uh, नल्लागंडला में uh, रहती हूँ और uh, कुछ आठ दस साल से uh, uh, जब भी बारिश होता है और uh, uh, जब विंटर्स में जब हवा में फॉग ज़्यादा होता है तब हमें um, एक केमिकल स्मेल आती है। Most of the time morning के टाइम पे आता है ये स्मेल और uh, uh, इसके वजह से it's a strong chemical smell और uh, इसके वजह से uh, मुझे पर्सनली हेडेक होता है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होता है, नोज़िया होता है और रात को अचानक I wake up feeling uncomfortable. I पूरा टाइम मैं uh, अपना दरवाजे बंद करके सोती हूँ। It's a very unhealthy way. We have small children in the house and ये जो परेशानी है it has been my observation for over eight ten years. तो uh, हमारे not only Nallagandla but also Gachibowli, Bachupally और uh, नल्लागंडला में ये प्रॉब्लम्स कॉमन है। Lot of people in all these areas have observed the same problem.
तो क्या आपने कभी पीसीबी से इसकी शिकायत की या इसके लिए कोई कदम उठाए कि आपको प्रॉब्लम हो रही है तो?
हाँ, तो um, um, तेलंगाना गवर्नमेंट की वेबसाइट है जनवानी uh, जनवानी जनवानी ऐप।
हम्म, जनवानी ऐप।
तो काफ़ी सारे लोगों ने इस पे uh, अपने कंप्लेंट्स दर्ज किया है। At times we have called the night patrol team of PCB. They surely acknowledge the problem, but the point here is that ये जो प्रॉब्लम है इसके evidence is a little difficult to gather. We cannot photograph a smell, right? So um, uh, we need a PCB to uh, figure out um, um, solid plan um, so that
आपको कैसे पता लगता है कि जो जो एयर है वो अभी अच्छी नहीं है या फिर उसमें पॉल्यूटेड है उस वो?
हमारे नेबर रेसिडेंट के पास एक एयर प्योरीफायर है घर पे।
Um, so on a normal day, um, like uh, a good reading is under 0.5 units. Um, तो जब ये स्मेल आती है तो uh, we get a 999. The reading gradually increases 500, 600, and it goes up to 999. Uh, there is no reading beyond 999. So um, it's it's an alarming level. When 0.5 is normal, um, this reading goes up to uh, beyond 999.
Ma'am, आपका क्या कहना है इसके एयर पोल्यूशन के बारे में? क्या आपको भी लगता है कि यहाँ की हवा अब सांस लेने लायक नहीं रही?
हाँ जी, ज़रूर because हम लोग आजकल के टाइम में हम लोग ये बोल रहे हैं कि हम लोग को खाना हेल्दी खाना चाहिए बच्चों के लिए एंड सब कुछ, लेकिन मेन जो हमारा है कि इस टाइम पर हम लोग एयर ऐसी हम लोग ले रहे हैं, अपने ब्रीथ कर रहे हैं, तो that is more important कि हम लोग अच्छी हवा लें। और यही पोल्यूशन का प्रॉब्लम है, हमें सिर्फ कट डाउन करना है और एक साथ बस हमारी ये आवाज़ सुन लें कि जो भी हम आज की डेट में हवा ले रहे हैं, एयर पोल्यूशन जो हो रहा है उसको बस कंट्रोल कर लें ताकि हम करंट और आने वाली जनरेशन को इम्पैक्ट कम हो।
मैडम, आप कितने साल से यहाँ रह रही हैं और क्या दिक्कत आ रही है आपको यहाँ पर?
तो हम लोग यहाँ अबाउट आठ साल पहले शिफ्ट हुए और उस ज़माने में मेरे को बड़ा शौक था, हेल्थ कॉन्शियस थी, सुबह उठ के एक्सरसाइज करने जाना ये सब।
जी। हम्म। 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 मतलब आपको फ्रेश एयर का वो था, शौक था?
फ्रेश एयर लेने के लिए सुबह पाँच बजे उठ के बाहर निकलते थे हम। तो मैं जैसे ही बाहर निकलती थी तो इतनी गंदी सी बदबू आती थी, तो मैं आसपास लोगों से पूछती थी ये स्मेल कहाँ से आ रही है, ये स्मेल कहाँ से आ रही है।
हम्म।
आसपास तो कुछ है नहीं ऐसा कि जो दिख रहा हो, गटर वटर हो, इंडस्ट्री हो, धुआं दिख रहा हो, जल रहा हो, कुछ कुछ कंस्ट्रक्शन चल रहा हो, ऐसा कुछ भी नहीं था। पर वो इतनी गंदी स्मेल, ऐसे लगता था केमिस्ट्री लैब के अंदर कुछ तो एक्सपेरिमेंट चल रहे हैं। पर साथ में हमारे कई रनिंग बडीज़ जो जाते थे उनको कभी आता था कभी नहीं आता था, मतलब उनको समझ नहीं आता था मैं क्या बोल रही हूँ। तो मैंने उनको समझाया कि आप जब घर पे जाओगे ना तो दरवाज़ा खोलना तो स्मेल आएगा। जिस भी एनवायरनमेंट में आप होते हो उसमें स्मेल धीरे धीरे कुछ लोगों को आना बंद हो जाता है। कुछ लोगों का नोज़ ज़्यादा सेंसिटिव होता है, कुछ का थोड़ा एक्लिमेटाइज जल्दी हो जाते हैं। तो, तो सबने माना कि जैसे ही वो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, अगर वो ध्यान दे रहे हैं तो उनको भी स्मेल आता है सेम टाइम पे। तो ये स्मेल क्या है, अभी कुछ तो केमिकल्स है। हमने बहुत रिसर्च किया, पता किया कि अभी क्या करें, बदबू आ रहा है, कहाँ से आ रहा है, पता करने का कोशिश किया। तो पता चला कि मैं इकलौती नहीं हूँ, और भी बहुत लोग हैं सोसाइटी में जिनको बहुत ऐसा गंदा बदबू आता है। तो हमने कुछ साल पहले एक वो स्टील प्लेट पीट के प्रोटेस्ट किया था और थोड़ा सा अवेयरनेस लाने के लिए, थोड़ा सा न्यूज़ में जाने के लिए कि कुछ तो हो, कोई तो कुछ करे। तो कर कर के कर कर के सबने छोड़ दिया कंप्लेन भी करना कि कुछ हो ही नहीं सकता है। पर अभी आठ साल भी हो गए हैं, है ना, और सर दर्द बढ़ते जा रहे हैं, रोज़ रोज़ उल्टी आने को हो रहा होता है, रात को इतनी बदबू आती है कि उठ के लगता है कि अभी तो पहले तो बंद करो खिड़की, है ना। वो खिड़की बंद करके जब तक बिस्तर में जाते हैं सोने को तब तक तो नींद चली गई होती है और रात भर उठे ही रहते हैं। फिर सुबह ऑफिस कैसे जाओ क्योंकि रात भर सो नहीं पाए, तो तबीयत ख़राब होती जा रही है। अभी सर दर्द तो बड़ी तरीक़ों से हो सकता है, कैसे पता इसी के लिए हो रहा है। तो कुछ प्रूफ भी नहीं है किसी के पास कि किस वजह से हो रहा है। हाँ, पर हमें पता है कि अभी हेडेक हुआ तो पहले हेडेक होता है, फिर स्मेल आती है और फिर रीडिंग चेक किया तो वो भी होता है। तो अभी प्रूफ है हमारे पास कि ये जो वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं अपनी आ, आ, हवा में, वो ऐसी तो नहीं आ रहे हैं, कहीं से तो आ रहे हैं। और वो हमें पता चला आ, कि बच्चूपल्ली एरिया के अंदर बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ हैं, फार्मा इंडस्ट्रीज़ हैं। आप गूगल मैप में देखोगे तो आराम से दिख जाएंगे, नाम मैं नहीं लेती, अरबिंदो, न्यूलैंड, ऐसे कुछ कुछ नाम हैं जो, और दो तीन एरियाज़ हैं, काजीपल्ली एरिया में, बच्चूपल्ली एरिया में और भी पटानचेरू में। तो अभी क्या है, ऐसा पता चला है हमें उस एरिया के लोगों से कि वहाँ पे जो आ, क्या कहते हैं लिक्विड केमिकल एफ्लुएंट्स जो हैं, जो इंडस्ट्री से निकलते हैं, वो आसपास वो डंप कर रहे हैं। तो आप गूगल मैप में देखोगे तो नदी बन गई है उस लिक्विड एफ्लुएंट्स की, आराम से दिखेगी। तो वो वहाँ पे जो इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट में जाना चाहिए ट्रीटमेंट के लिए रात दिन में, वो लोग रात को आसपास ही डंप कर देते हैं। तो वो वहाँ पे जब डंपिंग होता है तो स्मेल आना शुरू होता है, मतलब तब तो डेफिनेटली आता है। तो कोई भी जाके सॉइल का सैंपल लेगा तो पता चल जाएगा कि ये वेस्ट बल्क ड्रग और बाकी के केमिकल प्रोसेसेस से ही जनरेट हुआ है। और आ, फिर अभी आप बोलोगे कि सारी इंडस्ट्री सेमी केमिकल यूज़ करते हैं, हमें कैसे पता चलेगा कि कौन ये कर रहा है। तो ऐसा हुआ है हमारे पास, जब लास्ट टाइम हमारे पास जो पीसीबी ऑफिसर आए इंस्पेक्शन के लिए, तो बोले हाँ हम एक्नॉलेज करते हैं कि ये प्रॉब्लम है क्योंकि हज़ारों लोग कंप्लेन कर रहे हैं, पर हमारे पास ऐसा टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम पिन पॉइंट कर सकें कि स्मेल किधर से आ रही है। अभी इतने सारे इंडस्ट्रियल एरियाज़ हैं, आज इसके यहाँ लीक हो रहा है, आज उसके यहाँ लीक हो रहा है, हम पता नहीं कर पाते हैं। तो वो बोले उन्होंने इंडियन कॉन्ट्रैक्टर्स कंसल्टेंट्स को आ, काम दिया, नेदरलैंड्स से कंसल कंसल्टेंट्स को बुलाया। अभी बोले नेदरलैंड्स में तो ये प्रॉब्लम ही नहीं है, बाकी कंट्रीज़ में ये प्रॉब्लम ही नहीं है क्योंकि वहाँ पे ऐसे मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस ही नहीं यूज़ होते हैं। ये हमारा थोड़ा डेवलपिंग नेशन है तो कुछ कुछ करना पड़ता है, पर इतना तो वो कर सकते हैं कि उनको ट्रीट करके जहाँ पे जाना चाहिए एफ्लुएंट्स वहीं पे जाएं, इलीगली रात को रैंडमली डंप ना करें। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, अभी हर इंडस्ट्री को मैंडेटरीली टीवीओसी मीटर लगाना होता है, सबके पास है, पर बच्चूपल्ली के लोग हमें बोल बता रहे हैं कि वो ये एफ्लुएंट्स रिलीज़ करने के पहले इलीगली वो बंद कर देते हैं, तो वो रिकॉर्डिंग ही नहीं होता है। तो अगर हम लोग, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि कोई पॉलिटिशियन डोनेट कर सकता है, नहीं तो पीसीबी अगर इंस्टॉल कर सकता है, तो ये बस एक दो काम कर दें कि जहाँ पे ये एफ्लुएंट्स डंप हो रहे हैं इलीगली, है ना, बच्चूपल्ली के पास वो नदी बनी हुई है एफ्लुएंट्स की, वहाँ पे नाइट पेट्रोल एक लगा दो, वीडियो कैमरा एक नाइट विजन वाला लगा दो, हाँ। और इंडस्ट्रीज़ के बाहर जो V O C meter, T V O C meter लगे हुए हैं, उनको नॉन टेम्परेबल कर दो कि कोई बंद ना कर सके जब चाहे, और वो ऑनलाइन ट्रैकेबल कर दो, जिससे कि जब किसी को स्मेल आए, आपको कंप्लेंट आए, तो आप देख सकते हो उसी वक्त कि कितना ज़्यादा रिलीज़ हो गया है कहाँ पे, तो फिर ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा ना कि हमें पता नहीं स्मेल कहाँ से आ रहा है। तो अभी हम हज़ारों बारी कंप्लेंट डाले हैं, मतलब पिछले साल, पिछले पाँच साल में कम से कम पाँच सौ कंप्लेंट तो डाला ही होगा मैंने, और आसपास के लोगों ने भी। तो मैंने लिस्ट बनाई है साठ सत्तर कंप्लेंट की जो पिछले एक साल में मैंने रिकॉर्ड समवॉट रखा। ज़्यादातर तो लिखते नहीं, अभी कौन रिकॉर्ड रखता है अपनी कंप्लेंट्स का, पर अभी एट this moment हमारे पास सत्तर कंप्लेंट्स का रिकॉर्ड है कंप्लेंट नंबर के साथ, और एक भी ऐसा नहीं है कि इस जगह से पता चला और हमने ये एक्शन लिया। तो अभी हम ये चाहते हैं कि पिछले दो तीन दिन में जो इतना स्मेल आ रहा था, हमने इतने कंप्लेंट्स डाले और कुछ नहीं हुआ, तो कल जैसे दिन में हमने दो तीन लोग ने कंप्लेंट डाले इधर ही से, तो कुछ नहीं हुआ। सुबह उठे सब सरदर्द के साथ, फिर हमने नाइट पेट्रोल को कॉल किया, वो बोले हाँ हाँ हम भेजते हैं। कॉल करते ही पंद्रह मिनट में रीडिंग कम होने लगा। अभी हम कह नहीं सकते कि उन वो पकड़ लिए जिसने रिलीज़ किया कि बारिश आई, हवा आई, झोंका से बदल गया कि क्या हुआ। तो हमें पूरा भरोसा है कि नाइट पेट्रोल टीम कुछ कर रही है, कुछ कर सकती है, और, और वो बहुत हेल्पफुल है वो, पर उनकी भी मदद कीजिए। अभी क्या होता है कि हमें ऑफिसर से जब हम जाके मिलते हैं पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में, तो वो बोलते हैं कि इस ऐप में लॉग करो, उस ऐप में लॉग करो। हम लॉग करते हैं, तो हम जब नाइट पेट्रोल टीम को फ़ोन करते हैं तो वो बोलते हैं और पूछते हैं कि आपने कंप्लेंट का कुछ किया क्यों नहीं, तो वो बोलते हैं कंप्लेंट तो भाई ऑफिसर्स देखते हैं, तो ऑफिसर्स के पास और भी बहुत काम होगा, समझ सकते हैं हम। पर हमने देखा कि पिछले तीन दिन में हम तीन कंप्लेंट डाले बस, और कोई नहीं डाला, तो वो तीन कंप्लेंट देखने के लिए भी कोई नहीं था। तो ऑफिसर्स को इतना बैंडविड्थ हो कि वो कंप्लेंट्स हम लॉन्च करें तो देखें। हम आधी रात को उठ के जब कंप्लेंट डालते हैं क्योंकि हमें लग रहा है हम जहर इनहेल कर रहे हैं, और कब कब वो लास्ट स्ट्रॉ होगा, जब कैंसर होगा कि क्या होगा, तो किसी को कुछ करना चाहिए। रीजनेबल टाइम क्या है उसको एक्शन करने के लिए।
तो हवा के साथ नल्लागंडला की परेशानी भी बढ़ती जा रही है। यहाँ के लोग बेचैन हैं, परेशान हैं यहाँ की जहरीली हवा से। और हमने चेक भी किया यहाँ का टोटल, हमने चेक भी किया यहाँ टो, हमने चेक भी किया यहाँ का टोटल वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड जो कि 336 निकल कर आया, जो कि बहुत ज़्यादा है। यानी कि साफ पता चल रहा है कि यहाँ की हवा में कुछ तो पंगा है। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए 4 sides TV.